हेलो गाईज, वेलकम बैक माई चैनल, मैं हूँ प्रिया, कैसे हैं आप सभी, I hope आप अच्छे होंगे मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है कि जो बढ़ते बच्चे है, आज कल उनको बहुत ज़्यादा हैट्टिक होता है सरदर्द की प्रॉबलम उनको बहुत होती है, तो इस वीडियो में मैं उन बच्चों के बारे में कुछ बाते आपसे डिसकर्स करूँगी तो फ्रेंट्स क्या होता है, आज कल बढ़ते बच्चों के अंदर बिल्कुल स्वस्त बच्चे होते हैं, लेकिन उनके अंदर जो सरदर्द की प्रॉबलम होती है, लगबग बच्चों में दिखाए देती है और ये प्रॉब्लम क्यों होती है इसका तो रिजन नहीं मलूम होता लेकिन हम जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो भी इस पस्ट तो नहीं बताते हैं लेकिन वो भी आईरन प्रोटिन की गोलिया दे के हमें भेज देते हैं लेकिन ये हर पैरेंट्स की प्रॉब्लम है और इस प्रॉबलम को मैं भी फेस करती हूं अपने बच्चों के उपर यदि आप भी इस प्रॉबलम को फेस करते हो तो मेरे पास कुछ टिप्स हैं जिनको मैं फॉलो करती हूं वो मैं आपको बताने जा रही हूँ सबसे पहली बात है कि आप कभी बच्चों को खाली पेट मत रखिए मार्निंग टाइम में उनको जब ब्रेकफास्ट देते हैं दूद के साथ उनको कुछ दीजिये ताकि उनका पेट खाली ना रहे और उनके जो डेली के रूटिन में खाना होता है उनको उनको कोई भी समय का आप खाना ने करें उनको प्रपर ताइम टू टाइम उनके पेट में वोना चाहिए खाली पेट नहीं होना चाहिए नेक्स्ट अगली में बता रही हूं आपको यदि बच्चे को पानी फुल मात्रा में दे मॉर्निंग टाइम में तो डे टाइम में तो सौरी वो खुद ही ले लेगा लेकिन आप हो सके तो उनको नाइट में भी बीच रात में आप उठा के पानी दीजिए ताकि उनमें सबजिया फूट्स जो भी उनको हेल्दी फूड होता है आप उनको खिलाने में प्रॉपर ध्यान देते रहिए ऐसा करने से काफी हद तक हम बच्चों के हैट्टेक से बस सकते हैं और हमारा बच्चा हैपी रह सकता है बच्चा हैपी रहे तो पारेंट्स तो अपने आप है वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूले और वीडियो से सम्मेंदित कुछ पूछना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताइए मैं आपका रिप्लाइज जरूर करूंगी मिलते हैं आपको कर लिख अगली वीडियो में बभाए टेक केयर झाल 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